दोस्तों अगर आपने साल 2012 में जी टीवी पर प्रसारित हुआ सीरियल सबने सुहाने लड़कपन की देखा होगा तो आप अभिनीत्री रूपलत्यागी से तो अच्छे से परिचित होंगे जिनोंने शो में फ़ान लविंग और बबली गुंजन के केडार में एक खुद को ब कारे में जानते हैं कि वो कौन हैं क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं शायद नहीं जानते होंगे इसलिए तो आज किस वीडियो में हम आपको सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं अगर आप इन बातों से रूबर होना चाहते हैं तो बस बने रहें वीडियो के एंट तक साथ ही इस खूबसूरत अदाकारा के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें सीरियल से अपने सुहाने लड़कपन के में गुझन का किरदार निभाकर मशूर हूई अबनेटरी रूपल तयागी का जन 6 अक्टूबर 1989 को बंगलूरू में हुआ और इसले इनकी सारे पढ़ाई यही से हुई वही बात कर इनके करियर की तो बता दे इन्होंने अपने करियर की शिरुवात की साल 2007 में आई फिल्म बूर भुलाया से बत और असिस्टेंट कोरिग्राफर जिसके बाद इन्होंने टीवी जगत में कदम रखने का फैसला किया और साल 2007 में आई शो कसम से में एक छोटा सा किर्दार निभा कर अपने अक्टिंग करियर की शिरुवात की जिसके बाद साल 2008 में सीरिल हमारी बेटियों का विवाज शो करके इन्होंने लोगों के बीच अपनी पहचान बराई जिसके चलते इन्हें आगे कई टीवी शोज में काम करने का मौका मिलाए जिनमें दिल मिल गए एक नहीं छोटी सी जिन्दगी और शक्ती अस्तित्वे के एहसास जैसे सीरिल्स शामिल है जिनमें काम करके आज ये काफी जादा फैन फॉलोइंग और पॉपुलारिटी हासल कर चुकी है लिकिन अगर बात करें इस खूबसूरत अबरीत्री की मापा पिता की तो इनके पापा का नाम है राजिश ट्यागी जो पीशेस एक बिसनिसमैन है जिनका खुद का मुंबई में रेस्टों हैं जिसके जरीए एक काफी अच्छी कमाई करते हैं और आज ये अपनी लाइफ में साफलता की उचाईयों को छू रही है इसलिए अपने काम में वेस्ट रहने की वज़े से इने लाइम लाइट में रहना बिलकुल पसंद नहीं एक दूसरे के साथ काफी फ्रेंडली और क्लोज रिलेक्शनशिप के चलते रूपल त्यागी और इनके पिता की चंद तस्वीरें दिखी जाती है जिनमें इन दोनों के बीच का प्यार और खुबसूरत बॉर्ण साफ दिखता है पिता के बार अब बात करें इनकी मा की तो बता दें इनकी मा का नाम है पूनम त्यागी जो की पेशे से एक होम मेगर है और अपने परिवार के बीच रहकर घर का खयाल रखती है साथ ही अपनी लाइफ इंजोवाई करती है बात करें रूपल ते आगे और इनके मदों की बॉर्णिकी तो बता दें रूपल ते आगे अपने घर में सबसे ज़्यादा ख्लोज अपनी मामी के है क्योंकि इनकी ममी ही तो है जिनोंने हमीशा ही ने हर एक चीज में काफी सपोर्ट किया है फिर चाहे बात डांस की हो या फिर एक्टिंग की साथ ही टीवी जिगत से जुड़ी ऐसी इंटरस्टिंग खबरों को जाने के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले